हेलो फ्रेंड्स, सीटेट क्रैकर के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है, आज हम साइन्स, NCERT, क्लास 6 का आठवा अध्या देखेंगे, जिसमें सारीरिक गती के बारे में बात करेंगे, या मुव्मेंट्स के बारे में बात करेंगे, तो सबसे पहले बात करते हैं कि ये मुव्मेंट्स कैसे होता है, या इसके अलावा रेंग सकता है, या उड़ सकता है, तो ये सभी बिभिन परकार के मुव्मेंट्स हैं, अब हम ये जानने का प्रयास करेंगे, कि ये जो गतीविधियां है, वो क्यों होता है? तो friends, कोई भी जगा पर जब movements होता है या कोई चीज जो है, मूडता है, या घूमता है ये तभी हो सकता है, जब वहाँ पर आकर दो हड़ियां जूडती है तो जहाँ पर जिस जगा पर दो हड़ियां आपस में joints होता है आपस में जूडता है उस जगा को हम लोग joints कहते हैं, शंधी कहते हैं friends जब आप मानभ सरीर की संड़क्षना की बात करें तो यहाँ पे एक तो आंतरिक संड़क्षना होती है, दूसरी बाहर संड़क्षना होती है अगर internal organ या आंत्रिक संरचना की अगर बात करें तो इसमें कौन-कौन से organ आते हैं आपके जैसे kidney हो गया, stomach, liver जिसों आप देख नहीं सकते बाहर से इसके अलावा जो आप external organ होता है जो बाहरी अंग होते हैं जैसे हाथ, पैर, सीर, गर्दन ये सबी चीज़ों को हम देख सकते हैं फ्रेंड्स हमारा आज फोकस होगा उन्हें external organ के movements को लेकर समझने की जिसमें हम ये जानेंगे कि कोई भी external organ जो है किस प्रकार से अलग-अलग तरीके से joints होता है तथा उसमें movements पाया जाता है तो चलिए फ्रेंड्स बात कर लेते हैं इसको विस्तार से देखते हैं कि ये हमारे सरीर के अंदर जो है कितने प्रकार के अलग-अलग joints मौजूद है तो सबसे पहले यहाँ पे क्रिया कलाब दिया गया है है ना इसको बात में देखेंगे darkness को सबसे पहले हम जानते है यहाँ पे note करने वाली बात है की संधी क्या होता है हना तो जब जिस जगह पर हना दो हड़ीया जो है आकर मिड़ती है या फिर दो mass softly जो है अपस में जुड़ती है उस स्थान को क्या कहते है संधी कहते है देखे फ्रेंट्स यहाँ पर किन स्थानों को संधी करते हैं जिस स्थान पर एक दूसरे से क्या होता है जूरता है जैसे कोहनी, कंधा, अर्थात गर्दन तो वहाँ पर क्या हो रहा है दो हड़ियां जो हैं आपस में आ करके जूरती है यदि हमारे सरीर में कोई संधी नहीं होती तो आपके विचार में क्या हमारे लिए किसी भी प्रकार की गती करना संभव होता तो फ्रेंट्स आपके मन में भी ये सवाल उठता होगा कि क्या अगर हमारे सरीर में कोई संधी नहीं होता, कोई जॉयंट्स नहीं होता तो क्या हम गती कर पाते हम अपने हाथ को मूव कर पाते हम अपने पैर को मूव कर पाते बिल्कुल नहीं ऐसा संभब नहीं होता अब देख लेते हैं कि विभीन गती विधियां एवं विभीन प्रकार की गतियों के लिए हमारे सरीर में अनेक प्रकार की संधियां होती है अब हम उसके बारे में जान लेते हैं पहला जो संदी है उसका नाम है कंदुख खली का संदी जिसको बोलते हैं ball and socket joints ball and socket joints Queens, ball and socket joints में क्या होता है ball and socket joints का मतलब होता है कि एक ball है और उसमें क्या है और वो किसी socket में जो है इस तरीके से आप socket इस तरीके का आप बना सकते हैं socket के अंदर क्या है वो उसमें अराम से 360 डिग्री पर घूम सकता है यह जो है इस प्रकार का एक बैलनाकार आप सिलेंड्रिकल कुछ भी आप इस तरीके का पटी एक ले सकते हैं कागज का इसमें आप इसके सीरे पर क्या कर सकते हैं बेलन के आकार का कुछ भी आप कागज का बना लिजिए यहाँ पे आप एक बॉल चिपका लिजिए और एक सौकेट या फिर कटोरी में इस बॉल को क्या कीज़े फिट कर दिजिए इस क्रिया कलाप में जैसा की दिखाया गया है हना कागज की पटी को बेलन के रूप में मोड लेना है रवड या फिर प्लास्टिक की कोई पुरानी गेंद में एक छेद करके उसमें मोडे हुए कागज के बेलन को डाल देना है हना जैसा की चितर में यहाँ पे दिखाया गया अब कागज के जो बेलन है यहाँ पे देखे फ्रेंट्स यह आपका पिक्चर में दिख रहा है कागज का जो बेलन है यह है आपका इसके बाद यहाँ पे जो है गेंद जो है इसको लगा दिया गया है और यहाँ पे कटोरी में इसको इस तरीके से व्यवस्थित कर दी गई है तो फ्रेंट्स आपको दीख रहा होगा पिक्चर में कि आप इसको 360 डिग्री से मूव कर सकते हैं, इसको मूवमेंट्स कर सकते हैं तो यहाँ पर आप पाएंगे कि गेंद जो है कटोरी में स्वतनत रुप से क्या हो रहा है? घूम रहा है यह जोइंट्स आपके बोडी में कहां पाया जाएगा? कंधे में इसके अलावा हीप में देखा जा सकता है फ्रेंट्स आप आपने कंधों को घुमा कर देख सकते हैं, मैं तो आपको सामने दिखा नहीं सकती यहाँ पर इस वीडियो में तो यह कहलाता है बॉल एंड शॉकेट जॉइंट्स जिसको कंधुख खली का संधी बोला जाता है तो कंधे और कुल्हे का जो जोड़ है जिसको हम लोग बोलते हैं जो हिप का जो जॉइंट्स होता है वो उसका एक्जामपल हो जाएगा तो फ्रेंट्स आगे चलते हैं यह आपका हीप का है यहाँ पर जांक की जो अश्थी है और यहाँ पर कंधुख खली का यह आप देख रहे होंगे यहाँ पे बेलनाकार इस तरीके का है है ना और यहाँ पे बॉल की तरह आकिरती है और यह socket like structure में क्या है fit कर गया है और इस तरीके से जो है move कर रहा है 360 degree से अगला जो आपका संधी है वो है धुरागर संधी यह आपका दूसरा है note आपको यही करना है जहां तक जितना आपको बताया जा रहा है जो आपको lining दिखाया जा रहा है अब धुरागर संधी pivotal joints क्या होता है इसका अंग्रेजी होता है pivotal joint pivotals joint या pivot joint इसको केंद्रिये जोड भी बोलते हैं धुरागर संधी भी बोलते है तो friends गर्दन तथा सीर को जोडने वाली जो संधी होती है वो क्या होता है धुरागर संधी कहलाता है गर्दन और सीर को जो जोडने वाली अस्थी है आप friends खुद के बोड़े के उपर आप experiment करते रहिए है ना तभी आपको अच्छे से पता चलेगा इसमें क्या होता है इसमें एक cylinder जो है इस प्रकार से ring में ब्यवस्थित होता है है ना कि इसको आप क्या कर सकते हैं आगे पीछे या फिर दाएं वाएं घुआ सकते हैं तो आप अपने सीर को अराम से आप दाएं वाएं और आगे पीछे करके देख सकते हैं तो ये जो गती होता है वो क्या कर लाता है धुरागर संधी कर लाता है इन गतियों को करने का प्रयास किजिए है ना आप इसको करने का प्रयास किजिए खुद से गति हमारे हाथ की उस गति से किस प्रकार भीन है यह देखे पिक्चर में धुरागर संधी यहाँ पे है गला तो आप कंदु खलीका जो संधी जो आपने अभी किया था है ना जो आप सोल्डर के पास जो आप घूमा रहे थे पूरी तरह से जो 360 डिग्री में घूम रहा था तो उस तरीके से आप अपने सर को नहीं घूमा सकते हैं अगर ऐसा होता तो आप कभी भी पीछे मोड़ कर देख लेते हैं तो एसा बिल्कुल नहीं होता है तो आपको यहां पर ध्यान में रखना है कि कंदुख खली का जो movements है या जो ball and socket joints होता है उसमें आप जो है क्या करते हैं कोई भी जो है बॉल होता है और एक socket में वो इस तरीके से क्या होता है व्यवस्थित होता है कि वो 360 डिग्री से move कर सकता ह है ना जो आपके कंदे और हीप में देखा जाता है लेकिन धूराग रिशंदी में क्या होता है धूराग रिशंदी में जो है गरदन और सीर से जूड़ने वाली जो संधी होती है वो या तो आगे पीछे या फिर दाएं बाएं घूम सकता है सीर का जो नीचला हिस्सा है उसको अगर आप रिंग मालने तो एक रिंग में इस प्रकार से विवस्थित है कि दाएं बाएं या आगे पीछे घूम सकता है तो यह संधी का लाता है पाइबोटल जूइंट इसको हम लोग धूराग रिशंदी भी कहते है नेक्स्ट है हिंज ज हिंज जूइंट्स यह क्या होता है इसके बारे में जालते हैं घर के किसी दरवाजे को बार बार खोली और बंद किसी है इसके कबजों को ध्यान पुर्वक देखे या दरवाजे को आगे पीछे की ओर खुलने देता है तो यह जो है एक ही डारेक्शन में मूफ करता है जो अस्थियां होती है वह आपका किस क्या किसका एक्जांपल हो जाएगा हिंज जॉइंट्स की एक्जांपल हो जाएगा इस क्रिया कलाप में क्या किया गया है एक बेलनाकार आप यह पिक्चर में देखे यह एक बेलन है यह बेलनाकार कागज के सीट से इसको बना दिया बंद करते हैं या जो बहुत इस तरीके से कान आप अपने हाथ को को फैला करखिया है या जो घुटना होता है आप उसको फैला करके देख सकते हैं कि आप एक ही direction में उसको move कर पाते होंगे ऐसा नहीं कि आप जितना उपर move कर रहे होंगे हाथ में shoulder side उसी तरीके से आप नीचे भी move कर पा रहे होंगे ऐसा बिल्कुल नहीं होता है है ना और इस तरीके का जिसमें दोनों direction में move होता है यह आपका यहाँ पर NCRT में नहीं दिया है बट मर फिर भी बता देते हूं यहाँ पर एक eclipse wide joint होता है है ना eclipse wide joint में क्या होता है दोनों direction में movements होता है तो friends hinge joint में आपको याद रखना है कि एक ही direction में move करता है hinge joint एक ही plane में move होता है लेकिन eclipse wide joints जैसे आपका कलाई का जो bone है तो आप कलाई को देख रहे होंगे जितना आप उपर उठा रहे होंगे उतना ही आप नीचे भी कर पा रहे होंगे तो ये जो है friends ये होता है आपका eclipse wide joints जो यहाँ पर आपको नहीं दिया गया है next यहाँ पर बात करते हैं अचल संधी है ना तो कोहनी की जो संधी होता है वो क्या होता है hinge joints होता है उसमें जिसमें केवल आगे पीछे एक ही दिशा में गती हो सकता है तो ये आपको points note करना है की कोहनी में जो है hinge joint होता है और इसमें क्या होता है केवल आगे पीछे एक ही दिशा में गती होता है चले friends आगे चलते हैं fixed joint यह इसी को बोलते हैं अचल संधी ये क्या होता है जैसा कि नाम से आपको ग्यात हो रहा है कि fixed होता है इस्तिर होता है तो वो joints जो क्या होगा बिल्कुल मूव नहीं कर सकता थो यह असतिया इन संधियों पर हिल नहीं सकती है तो वैसा joints जो بالकुल मूव नहीं कर सकता है ऐसी संधियों को हम लोग बोलते हैं आचल संधि जब आप अपना मुंग wrench होलते हैं तो आप अपने नीचले जबड़े को सीर से दूर ले जाते हैं, आप फ्रेंट्स देखे होंगे, जो आपका नीचे का बोन होता है, नीचले जबड़ा होता है, जब आप बोल रहे होते हैं, तो आपका नीचला जबड़ा होता है, वो क्या होता है, नीचे की ओर मूव करता है लेकिन आपका जो उपरी जबड़ा है वो हिलाने का प्रयास किजिए क्या वो हिलता है बिल्कुल भी नहीं ऐसा नहीं है कि वो सीर के बिल्कुल पास चला जाता है या उपर चला जाता है ऐसा बिल्कुल नहीं होता है तो जो उपरी जबड़ा है और कपाल है उसके जो मद जो संधी होता है वो कहलाती है आचल संधी तो ये points आप note कर लेंगे है ना कि वे अस्थियां या वे संधी जो बिल्कुल move नहीं करता है बिल्कुल hill नहीं सकता है उसको हम लोग आचल संधी कहते हैं और यहाँ पर एक्जामपल में आपको याद रखना है जबड़े और कपाल के वीच में जो संधी होता है वो आपका जबड़े और कपाल के वीच में कौन जबड़ा उपरी जबड़ा है ना यहां पर आपको बोन का नाम पूछाने जाता है है ना एक मैंडीवल होता है एक मैकसीला होता है तो मैकसीला जो बोन है वो आपका उपरी जबड़ा है तो मैकसीला बोन जो है आपका वो आपका अचल संदी का एक्जामपल होगा यहां पर आपको याद रखने कि इसमें कोई जरूरत नहीं कि बोन का नाम किया है, ना कभी एक्जाम में कभी पूछेगा, यह CTT एक्जाम में कभी नहीं पूछ सकता है, तो यहां पर आपको याद रखना है अचल संधी बस, नेक्स्ट आगे चलते हैं, फ्रेंड्स यहां पर एक और संधी होता है, लेकिन यहां पर आपको दिया गया नहीं है, तो मैं आपको बता देती हूँ, एक सैडल जॉइंट होता है, है ना, सैडल संधी होता है, सैडल जॉइंट या सैडल संधी होता है, यह कहां पर होता है, आपके फिंगर्स में, या अं लिए तो यह जो संदी होता है वह कि अगर आप गुड़िया बनाना चाहते हैं तो आप पहले बनाएंगे संभफ़तागुडिया की आक खीरति प्रदान करने के लिए आप एक धाचा तयार करेंगे आप ऐसा नहीं करेंगे हमारे सरीर की सभी अस्थियां जो है ठीक इसी प्रकार सरीर को एक सुंदर अकृती प्रदान करने क्लिक धाचा का निर्वान करती है इसी धाचा को हम लोग क्या बोलते हैं कंकाल बोलते हैं फ्रे पबामिल कर दे एक साथ तो यह कहलाती है कंकाल जिसको हम लोगट आसकेलटल बोलते हैं और यह सिस्टम को बोलते हैं इस सिस्टम को बोलते हैं तरह अगर आपको कंखाल का imitate चाहिए तो आपकी चो टाने स्क राज तो ऊंग देख सकते हैं कि किस प्रकार से जॉइंज जूडे होता है हट्डिया अपस में जूड़े होता हैं यहां पर हम एक नोटे वल पॉइंट्स हम खरकल तो को सी आफ्ले मूलत है लोग है है न तो दो टर्म्स है याद रखना है पहला टेंडन और दूसरा आपका लिगामेंट्स है आटेंडन और नौसरा लेगामेंट्स तो किसे होऊँज तो टेंडन क्या होता है टेंडन होता है जब जब बुन–बुन जो है बोन के साथ मिलकर joints बनाता है तो muscles to bone जो है वो क्या कहलाती है ligaments कहलाती है ये दोनों आपको commonly काम आ सकती है कभी कभी friends आगे कभी भी exam में यहां से question भी पूछा जा सकता है तो आपको याद रखना है विल्कुल ध्यान देना इस point पे कि tendon क्या होता है और ligaments क्या होता है तो bone bone जब एक साथ मिलता है तो उसको बोलते है tendon और muscles और bone जब एक साथ मिलता है तो उसको बोलते है ligaments है ना तो friends आपको समझ आ रहा होगा आगे चलते हैं अब यहाँ पे बात करेंगे कि कंकाल तंत्र या फिर कंकाल में हम लोग पढ़े कि हड्डिया जोड़े और उपास थी यह सारे सामील होते हैं और आप इसका इमेज देख सकते हैं एक सरे चीत्र में तो यह आपको पता चलेगा इस तरीके से जैसे टकने या घूटने की जो संधी है उसका एक सरे चीत्र में आप देखें यहाँ पर बिल्कुल दिखाया गया है पिक्चर में साफ साफ नजर आ रहा है किस प्रकार से दो बो जो है आपस में जोइंट्स होते हैं अब यहाँ पर देख लेते हैं यह देखें फ्रेंट्स अपने अंगुलियों को मोड़िये क्या आप उन्हें प्रतेक संधी अस्थल पर मोड़ सकते हैं तो आप देख रहे होंगे कि आप प्रतेक संधी अस्थल पर उसको मोड़ पा रहे होंगे हाना आपकी मधमा में कितनी अस्थियां है हाना आपकी हथेली के पिछले भाकुष फर्स करके अनुभब किजिए क्या इसमें अनेक अस्थियां है क्या आपकी कलाईल अचीली है क्या अनेक छोटी-छोटी अस्थियों से मिलके बनता है जिने हम कारपल करते हैं तो फ्रेंट्स फिंगर्स में जो भी अस्थियां होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं कारपल्स या मेटा क तो फ्रेंट्स यहां पर बहुत सारे हड़ी यहां सिल छButton तुमिंगर्णास आपको उतना जादा जानने का जरूत नहीं है बस आप यह जानेंगे कि फिंगर्स के जो अस्थियां होती है उन्हें क्या गलते हैं उन्हें कार्पल्स करते हैं तो यह आप पॉइंट नोट कर लेंगे अब फ्रेंट्स आगे देखते हैं यहाँ पे क्रिया कलाप को पहले पढ़ लते हैं गहरी सास भर कर इसे कुछ समय तक रोके रहे अपने बक्ष और पीट को हलके से दवा कर अपने अस्थियों का अनुभव किजिए जितनी पसलियों को आप गिन सकते हैं गिन लिजिए है ना अब वक्ष की अस्थियों की तुलना में तुलना अपने उपर्यूक्त अनुभव से कीजिए हम देखते हैं कि पसलियों बिसेश रूप से मुड़ी हुई है वे वक्ष की आकरिती और मेरुदन से जुड़कर एक बक्षे की रचना करती है इस संकी रूपी वक्षे क को हम क्या बोलते हैं पसली पिंजर करते हैं अब आपको यहां पर आपको नोट करना है क्या कि वक्ष की जो अस्थी होता है और मेरुदन होता है है ना वक्ष की पसलियों जो हैं मुड़ी होती है विसेश प्रकार से और वे वक्ष की अस्थी और मेरुदन से जुड़कर ए यह जो इस तरीके से जो बना हुआ है आप पिक्चर देख रहे होंगे है ना इस तरीके से संकुरूपी आपको लग रहा होगा है ना तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं पसली पिंजर बोलते हैं अब पूछा जाता है कोशन की बक्ष के दोनों तरफ पसलियां कितनी होती है ह आप यहां पर गिन भी सकते हैं कि कितने पसलियां है तो एक, दो, तीन, चार, पाथ, छे, साथ, आठ, नौ, दा, सिगारा, बारा है ना तो वन साइट बारा और टोटल मिना करके 24 पसलियां होती है हमारे सरीर के अंदर हमारे सरीर के कुछ महत्पूर्ण अंग इसमें सुरक ख heading को पहरें तरह तरह, अगर हम कंकाल की कारे की बात करें तो एक तरफ यह है, पहला जो कारे है, यह हमारे बोडी को जो, एक संदचना प्रदान करता है इसमें करता है, धुसरा जो है जितने भी आंत्रिक ओर गन है, जितने भी इंटर्थल दिख और गन है, उन सारे ओर को प्रोटेक्ट करने का काम करता है, तो कंकाल जो है, हमारे सरीर के सनग्ना का निर्मान करता है, इसके अलावा आंथ्रीख कांगों को भी प्रोटेक्षन देता है, अब आगे देखते हैं आपने कुछ मित्रों को बिना घुटने मोडे जुक कर अपने पाउ की अंगुलिया छूने को कहिए क्या यह चिकनी सम्तल अथवा अखंड है फ्रेंड्स यहाँ पे आपके बैकबोन में क्या होता है पीठ में अगर आप देखें तो आपके पीछे मेरुदंड होता है यह अनेक छोटी छोटी अस्तियों से मिलकर बना होता है जिसे कशेरुक कहते हैं तो यह भी आपको बात याद रखना है कि पीठ में आपका मेरुदंड होता है चोड़ी-छोटी अस्थियों से बना होता इसको क्या बोलते हैं कशे रुका बोलते हैं मेरुदन की संख्या कितनी होती है उसमें 33 कशे रुकाएं होती है तो आपको ये point याद रखना है कि मेरुदन जो है 33 यानि 33 कशे रुकाओं से मिलकर बना होता है और पसली पिंजर भी बक्ष छेत्र के इन अस्थियों से जुड़ा हुआ होता है तो आगे का पार्ट आपका कौन सा है यह जो आप देख रहे थे पिक्चर में यहाँ पे है ना जो पसली पिंजर था वो और है ना पीट के भाग में आपका कौन है मेरुदंड है तो दोनों जो है क्या होता है आप और वो बैक नहीं पाता है है ना उवो अच्छे से चलने ही पाता तो इस तरीके से होसकता है अब आप अपने फ्रेंडस को यह कहिए कि आप हाथ से दिवार को धका देढ़ेंगे तो पीछे की ओर देखेंगे कि दो जो है हडड़ी जो है आपका बाहर की और निकला रहता है है ना बाहर की और निकल जाता है इसको हम लोग क्या बोलते है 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 ना आपको कंधे के समीब दो उबरी हुई इस्थियां दिखाई देता है इसको हम लोग क्या बोलते है कंधे की इस्थियां है ना तो फ्रेंट्स कं अब नीचे की संरचना आप देखिए, यहाँ पर जो पिक्चर बना हुआ है, यह हीप है आपका, तो यहाँ पर इस संरचना जो है, श्रेनी अस्थिया है, यह बक्ष के समान एक ऐसी संरचना होता है, जो आपके आमास है के ठीक नीचे, जाने वाले विभीन अंगो की या कुल्हे वाला हिस्सा होता है जिसके सारे आप बैठते हैं तो ये वो चीज है आपका आपके खोपड़ी अनेक अस्थियों के एक दूसरे से जूड़ने से बनी है या हमारे सरीर के अती महतकून अंग है है नमस्तिस्क को परिवद करके उसकी सुरच्छा प्रदान करता है हमने अपने कंकाल की बहुत सी अस्थियों और संधियों के बारे में चर्चा किया कंकाल के कुछ अतिरिक्त अंग भी है जो हड्डियों जितना कठोर नहीं होता है जिसको हम लोग बोलते है उपास्थी है ना तो नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है उपास्थी के बारे में ज तो आप ये जब हिस्सा टच करेंगे और यह इसा टच करेंगे तो दोनों में काफी ज्यादा फर्क नजर आएगा यह काफी ज्यादा कठोर नजर आएगा और यह काफी कि आफ़ी सौफ्ट नजर आएगा थो यह जो निचला हिस्सा यह किस्से बना हुआ है यह का काल की से बना हुआ है ईसमें होता है है ना अब फ्रेंड्स जब आप अपने हाथ को है ना मूव करते हैं गती प्रदान करते हैं तो यहां पर क्या होता है फ्रेंड्स यहां पर एक संकुचन होता है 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 और दुसरी क смотреть है तो यहां पर ड schwemuck करते हैं किस प्रकार से हम अपने हाथ को move कर पाते हैं तो runs ऑना फिलाया हुए हैं है फिर आप ने यहां क्या क्या है प्रूड्ते हैं तो क्या हो रहा है कि यह बौडिे यहां पर heka का जो मसल्स है वो क्या हो रहा है यह कॉंट्राक्ट हो रहा है यह फैल रहा है और यहां पर जो है क्या हो रहा है यह आपका यहां पर क्या हो रहा है मसल्स वह रिलाक्स हो रहा है संखुचित हो रहा है फिर से जब आप बाहर कर लेते हैं इस तरीके से खीशते हैं तो फिर से क संकुचित होने के कारण वहाँ पेशिया क्या हो जाती है उभर जाती है तो आप देख रहे होंगे यहाँ पे जब यहाँ पे क्या हुआ रिलाक्ष्वी मानस पेशिया तो क्या हुआ संकुचित हो गया लंबाई में कमी आ जाती है जब आप अपने हाथ को पूना इस्थिती मिलाते तो पेशियां क्या होता है वहाँ पे क्या यह अभी भी संकुचित अवस्था में है चलते अथवा भागते समय आप अपने पैरों की पेशियों में इसी प्रकार का संकुचन देखते हैं हाना तो संकुचन में क्या होता है एक मांस पेशियां अगर कॉंट्राक्ट होती है तो दुसरी मांस पेशियां रिलैक्स होती है हाना एक अगर संकुचित होता है तो दुसरा जो है क्या होता है सिकूरता है दुसरा फैलता है और एक संकुचित होता है एक फैलता है तो दुसर सिकुडता है है ना यह देखे दूसरी मास दूसरी पेसी जो है सिथिल हो जाती है मतलब लंबाई में बढ़कर पतली हो जाती है तो यहां पे संकुचित हो रहा है कहां पे सिथिल हो रहा है कहां पे तो यहां पे जो है क्या हो रहा है आप देख रहे होंगे जब यह मोड रहा इस तरीके से हमारे मसल्स होड़े में work करते है मुफ करते हैं परेंड्स आगे पढ़ते हैं कि जनतुएं किस प्रकार से चलती है क्या सब्रणतु जन्तु जो है एक ही प्रकार से उनका गदी होता है या फिर अलग अलग तरीके से मुव्मेंट्स इनका होता है तो आगे देखते हैं यहां पर जन्तु की चाल में सबसे पहला है केचुवा कि में नहीं होता है हना इसके बोडि में रिंक्स होता है जो आपस में कॉंट्र iç और रिलक्क्स करता है आपस में संकुचित होता है या फिर सिथिल होता है तो कि आपको 16 करना यह यहां पर आपको 16 करना है क्या है इस यहां पर नोट करना है के geht духuva में जो है बोन नहीं होता है हडी नहीं होता है इसके अलावा इसके बोडी में नहीं होते हैं और यह रिंग was जो है क्या होता है आपस में मतलब मसल से जूड़े होते हैं और आपस में क्या करते हैं कॉंट्रैक्ट और रिलाक्ष करते हैं यानि कि सिथिल होते हैं कभी कभी सिथिल होता है तो कभी संकुचित होता है कभी लंबाई कम हो जाती है तो कभी लंबाई बढ़ जाती है तो इसी तरीके से केचुवा चलता है केचुवे में गती होता है आप यहाँ पर विस्तार से अगर आप देखेंगे तो किस प्रकार से है देखें यहाँ पर केचवे का सरीर एक सीरे को दुसरे सीरे से सटा कर रखे गए अनेक छले से बना प्रतीत होता है केचवे के सरीर में अस्थियां नहीं होती है केचवे में अस्थियां नहीं होती है परंतु इसमें पेसियां होती है मतलब इसके muscles होते हैं जो इसके सरीर के घटने और बढ़ने में सहायता करता है चलने के दौरान केचुवा आपने सरीर के पस्च भाग को पहले भूमी में जगड़े रहता है तथा आगे वाले भैक को फैला देता है इसके बाद अगर भाग से भूमी को पकड़ता है और पस्च भाग को स्वतंत्र छोड़ देता है और इसके पस्चात यह सरीर को संखुजित करता है और पस्च भाग को आगे क्यों खीसता है तो इस प्रकार से कुछ दूरी तक वो आगे बढ़ता है केचुवा इसी प्रकार स सटाकर रखे गए अनेक छलों से बना होता है मतलब इसके पूरी बोडी में क्या होता है रिंग होता है और इसके स्थियां नहीं होती है इसमें पेस्थियां होता है है इसके सरीर के घटने और बढ़ने में जो इसका सहायता करता है और इस प्रकार से केचवा क्या होता है चलत केचुआ जो है अपने रास्ते में आने वाले मिट्टी को क्या करता है खाता है उसका सरीर अनपचे बोजन को बाहर निकालता है और केचुआ द्वारा किया गया यही कार जो है मिट्टी को क्या करता है उपजाओ बनाता है जो की फसलों को फायदा होता है तो आपको ये बात आप भी ध्यान में रखना है कि केचुवा अपने रास्ते में आने वाले मिट्टी को क्या करता है खाता है और अनपचे जो पदार्थ होते है उसको बाहर निकालता है और इस प्रकार से केचुआ द्वारा किया गया ये कार जो है मिट्टी को काफी उपजाओ बना देता है जिससे पौधो को फाइदा पहुंचता है नेक्स्ट है घोंगा फ्रेम्स घोंगे के पीट पर आप गोल सनरचना देखे होंगे ये जो गोल सनरचना है इसको क्या बोलते हैं कवच बोलते हैं जो कि बाहरी कंकाल का काम करता है घोंगे का बाहरी कंकाल होता है घोंगे का जो बाहरी कंकाल होता है उसको हम लोग कवच बोल रहे हैं जो उसके पीट पर गोल सा रचना होता है परन्तु यह अस्थियों का बना नहीं होता है यह कवच जो है एकल एकक होता है और यह घोंगे को चलने में सहायता नहीं करता है यह घोंगे को एक साथ खीशता है ऐसा नहीं है कि गोंगे को चलने में कोई सहायता नहीं करता है ये कवच गोंगे को क्या करता है एक साथ खीसता है अब यहाँ पे हम समझ गया होंगे कि गोंगा जो है उसका एक बाहरी कंकाल होता है उसके जो पैर होते हैं देखें यहाँ पे कबच का जो छेद है वो खुलने पर आपने उसे एक मोटी मांसल सनरचना और सीर बाहर आते देखा होगा तो जो मोटी सनरचना है वो क्या है इसका पैर है जो दिड़ पेसियों का बना होता है अब आपको ये ध्यान में रखना है कि जो मोटी संदचना होता है उसको क्या कलाता है पैर कलाता है जैसे ही कबत का छेद खुलता है तो उससे क्या निकलती है मोटी मांसल संदचना जो कि क्या होता है उसका पैर होता है जो दिड़ पेसियों का बना होता है अर्थात पैर जो ह और काफी जादा सक्त होता है, जब वह खुल तो उसमें, मौटी मांसल जैसे सनरचना पाई जाती है, है ना और वो मांसिक वो मोटी जो संड़चना है वो ही उसका पाध है पैर है और काफी जादा मजबूत मांस पेसियों से बना होता है और यही जो है उसको आगे बढ़ने में मदद करता है तो फ्रेंड्स यहां तक इसके आगे चलता है तिल चट्ता जिसको हम लोग ऐसको जानते हैं बाह संडचना इसकी भी होती है है ना इस इसका सरीर जो है कर्ठोर बाह कंकाल द्वारा ठका होता है यह जो बाह कर्ठोर कंकाल होता है यह कीसिस का बना होता यह काईटीन का बना होता है और इसके उपर मास्पेसियों के लिए इसके अस्तन से जूड़े होते हैं पंग तो यहाँ पे समझते हैं बक्ष के दो जोड़े पंग भी जूड़े होते हैं वक्ष से जूड़ा और बहुत पतला होता है तो यह सारा बात आपको नोट करना है कि अस्तन से वक्ष से दो जोड़े पंग जूड़े होते हैं पेसिया पसका पाइस, और बक्ष की जो पेसिया मैं उन्हें चलने में साहइता करती है और वक्ष की जो पेसिया गत्टी देती है तो यहां पिएक को आपको नूट करना है कि दिलचत्टे में बाहखकंकाल होता है जो बना होता है किसे काईटीन है जो बता है और गती देने के रिए बक्ष से जूड़े हुए दो पंक लगे होते हैं जो अगला पैर होता है वह शंक्रा होता है और पीछला पैर चोड़ा बहुत पतला होता है तिल्चटे में जो इस प्रकार की पेषियां होती है पैर की पेषियां उन्हें चलने में साहुआता प्रादान करता और जो बक्ष की पेषियां है व क्या करता है औरने उड़ने के समय उसके पैरों को गति प्रदान करता है तो यहां तक आपको समय आगया होगा आगे चलते हैं अब देखिए ये उड़ सकता है तो क्या सभी पक्षियों के उड़ने में इसी तरीके का होता होगा यही पाट काम आता होगा तो आगे देख लेते हैं नहीं ऐसा बात नहीं है हर एक पक्षी में जो अलग अलग तरीकी का बनावाट इस्ट्रक्चर जो होता है अब पक्षी में क्या होता है ये क्रिया कलाप आपका है देखिए पक्षी की जो अस्थियां होती है उसमें बायू भरी हूँ होती है बायू प्रेकोस्ट होते हैं जिसके कारण उनकी अस्थियां जो है काफी ज़्यादा हलकी और मजबूत होती है तो आपको एक point क्या याद रखना है कि इसकी जो अस्थियां है वो खोकली होती है या का सकते कि उसमें हवा भारा होता है परन्तु क्या होता है मजबूत होता है हलका होता है पर मजबूत होता है नेक्स पॉइंट में है कि इसके जो पस्च पाध है जो पीछे का जो पैर है उसकी अस्थियां चलने और बैठने के लिए अनुकूलित होता है तो पीछे का जो पैर है आपको ध्यान में रखना है कि पच्छी के जो पीछे का पैर है वो उसको चलने में या फिर बैठने में या किसी चीज़ को पकड़ने में क्या करता है हेल्प करता है और आगे का जो पैर है वो उसकी अस्थियां जो है रुपांत्रित हो करके पंख के रूप में हाना पंख बनती है और ये पंख क्या करता है उसको उड़ने में हेल्प करता है है ना कंधे की जो अस्थियां है वो मजबूत होता है वक्ष के अस्थियां उलने में पच्छियों को क्या करता है पेशियों को जक्ड रखने के लिए विशेश रूप से पुरुपांद्रित होता है और पंखो को जो है उपर नीचे करने में सहायता करता है तो फ्रेंड समझ अंग होता है या अगला जो पैर होता है वो उसको क्या करता है आगे का जो पैर है वो हड़ीदार हिस्सा है वो पंख के रूप में संसोधित किया रहता है जो उड़ने में मदद करता है और अस्थन की जो हड़ियां है यहां पे अब देख रहे होंगे अस्थन की जो हड़िय वक्ष की जो अस्थियां वह उड़ने वाली पेसियों को जकड के रखने के लिए विश्रूप से रुपांत्रित होता है है और पंखो को क्या करता है उपर नीचे करने में सहायता करता है तो आगे की जो हर्टियां है वह इस तरीके का और पीछे की अगर जो पद है वह आपक सकते हैं कि किसी चीज को पकड़ने में बैठने में क्या करता है है तो यह थी पच्छियों की बाद नेक्स्ट आगे हैं मच्छलियां अब आपने बच्पन से ही बहुत सारे मच्छली का पिक आप बनाते होंगे है ना और बहुत सारे पिक्चर ड्रा करने के दोरान आप यह देखे हूंगे कि इसकी संक्षना आप बनाते समय, आप कुछ इस तरीके का, हाना, बीच में तरीके का, हाना आगे का हिस्सा दोनों संक्रा बनाते थे और पीछे का बीच का हिस्सा, फो क्या राता था, तो आप इlimited देखे हूंगे, कि सनचना बनाते समय आप पीछ में मोटा बनाते थे तो कियूं बनाते थे पीछ का कारण यही है कि इसकी बॉड़ी यह होती है नहीं होता है जो कि estem जो इसको समूद्र संसरीन sub creole से मंदद करता है तयोगा इन अपल सब्साि सिर्व कनद कर पेसिक पहलें और जो आगे में आप देखेंगे इस तरीके का भी कुछ पंख लगा होता है यह जो पंख है वो क्या करता है मचली को जबतार रा होता है तब उसके बॉडि को बालंस करने का काम करता है है तो हम यहां पर I am hope आपको समझ में आ गया होगा है ना स्ट्रीम लाइन इसका बोड़ी का जो अ्कृति होता है वो धारा रेखिये होता है है ना और मचली का जो सीर है पूछ है उसके मद के पेच्छा क्या होता है पतला और नुकीला बनाया जाता है हना और जो क्या करता है इसको चलने में मदद करता है और नोट्स आप इसी तरगी से बनाएंगे जैसा हम बता रहे हैं आपको हना तो यह देखे मचली का कंकाग दिड़ पेसियों से ढखा होता है हना तैरने की प्रक्रिया में सरीर का अगला भाग एक ओर मुर जाता है और पीछे जो है विप्री दिसा में जाती है मचली जो है सरीर को मोरती है तो तीबरता से उसकी पूछ दो है दूसरी दिसा में मोर जाती है और जटका लगाता है और इस प्रकार मचली जो है आगे की ओर चलता है तो यही चुछ हम आपको बता रहे थे चलिए नेक्स्ट आग लंबी जो है इसमें रीड होता है इसका मेरुदन जो होता है काफी लंबा होता है और ये सीधा चलता है या फिर कर्व चलता है वो पता होगा कि ये कर्व चलता है कभी भी सीधा नहीं चलता है सरीर की जो पेस्टियां है छीन एवाम अशंख होती है इसमें असंख पेशियां होती है और परस पर जूड़ी होता है चाहे वो दूर ही क्यों नहीं हो लेकिन आपस में क्या होता है जूड़ा होता है पेशियां जो होती है मेरू दंट पसली हो एवं तुअचा को भी एक दुसरे से जोड़ती है हना साप का जो सरीर होता है अनेक बले में मुड़ा होता है इसी प्रकार सर्प का प्रतेक बले इसे आगे की ओर धकेलता है और इसका सरीर अनेक बले का बना होता है और प्रतेक बले आगे की ओर धक्का देता है इस कारण जो सर्प है बहुत तेज गती से आगे की ओर चलता है परन्तु सरल रेखा में नहीं चलता है क्योंकि इसका सरीर फ्रेंड्स बलायकार होता है तो इसलिए बलाय में तेज गती से चल पाता है परन्तु सरल रेखा में नहीं चल पाता है अब इसकी गती प्रदान करने के लिए कौन सा होता है तो आपको पता चल गया होगा कि इसकी पतली पतली जो मास पेसियां होता है और इसमें जो बहुत सारे जो है बहुत लंबा जो दंड होता है मेरू दंड होता है और इसके जो अशांख जो पेसियां होती है ये पेसियां आपस में क्या होता है जुड़ा होता है और यही पेसियां जो है आगे मतलब जो है चलने में म पुस्तक, गैट और अफ ऐनिमल्स में शवय अपने आप में आप से अनेक प्रस्म पूछे थे, कि बिभीन जनतू के सरीर में बिभीन भाग होते हैं, कि बिभीन जनतू जो हैं किस प्रकार से बुफ करते हैं, इसके बारे में इस पूस्तक में लिखा गया है, गैट और अफ पुस्तक का नाम क्या था पुस्तक का नाम था गैट आफ एनिमल्स और इसको किस ने लिखा था अरस्तू ने तो यह फ्रेंड्स यहीं तक था है ना बाकी यहां पर कुछ और बातें आपको जानने के लिए है कि योग दिवस कब मनाय जाता है है ना तो योग राष्ट संजुक्त राष्ट द्वारा 21 जून को जो है अंतराष्टी योग दिवस के रुप में खोसित किया गया है तो यह आपको याद रख सकते हैं आप बस यह दिया हुआ है कि मेरुदर्ण को सीधा रखने के लिए जो है मदद करता है आपका योग जिससे आप और स्ट्री योग दिवस कब मनाय जाता है यह प्रमुख सब्द दिया गया है अब सारांस को देख लेते हैं अस्थी एवं उपास्थी मानब कंकाल बनाते हैं यह शरीर का पिंजर बनाता है और इसे एक आकरिती भी देता है हना अस्थी और उपास्थी मिलकरके क्या बनता है कंकाल बनता है और ये जो है, पिंज़र बिनाता है, मतलब एक झाहा सकते हैं, एक संडचना बनाता है, धाचा बनाता है सरीर का, और इसे एक आकरिती भी देता है, कंकाल चलने में सहायक और आंत्री कंगों की सुरच्छा प्रधान करता है तो फ्रेंट जैसा कि हम आपको बताये थे कि कंकाल जो है हमारे सरीर की रच्छा भी करता है इंटर्नल ओर्गन का प्लस हमारे बोडी को क्या करता है सन्विक्चना भी प्रदान करता है नेक्स्ट है मानव कंकाल खोपडी मेरुदन पसलियों वक्ष की अस्थी कंधे और स्रोनी मेखला और हाथ पौँ की अस्थियों से बनता है मानव कंकाल के अंतरगत कौन कौन से चीज़े आती है तो खोपड़ी आपका मेरुदन पसलियां, वक्ष की जो अस्थी होती है, कंधा, स्रेनी मेखला, हैना, जो भी है वो सारे चीजे, उस सारे अस्थियों जो है, वो सारे किसमे आती है, कंकाल के अंतरगत आता है, हैना, कंकाल में आपके कोई भी ज्वाइंट्स, जो भी है, या कोई भी हड़ियां है, इसके अलाबा काटिलेज, उपास्ति है, ये सारे चीज सामिल होता है, पेसियों के जोड़े के एक आंतर क्रम में सिकूरने और फैलने से अस्थियां क्या करता है, गती करता है, हैना, तो मसल्स के जब जोड़े, मतलब जब दो मसल्स, जो है, एकांतर क्रम में या तो सिकूड़ता है या फिर फैलता है या तो कॉंट्र toutes करता है या फिर रिलक्ष करता है यानि फैलता है तब क्या होती है स्थियों में गति हो जाती है नेक्स्ट आस्थियों की संधियां अनेक प्रकार की होती है यह उस संधि की प्रकृति यवं गती की दिशा पर निर्वर करता है आपने बहुत तरह के संधियों की संधि के बारे में पढ़ा बॉल एंड सौकिर जॉइंट्स देखा धुरागर संधि जिसको पाइबोटल जॉइंट्स करते हैं हिंज संधि इसी तरह से फिक्स जॉइंट्स को देखा सैडल जोइंट्स को देखे तो ये अलग-अलग तरह की अनेक प्रकार की संधी होता है जो उसकी प्रकृति और गती की दिशा पर निर्वर करता है नेक्स्ट है पक्षियों की दिड़ पेसियां तथा हलकी अस्थियां जो है ये पंको को फड़ फड़ा कर उड़ते है मचली के सरीर के दोनों और एकांतर क्रमें बले बनाकर जल में तैरती है सर्प अपने सरीर के दोनों और एकांतर क्रमें बले बनाते हुए भूमी पर वल्याकार गती करता हुआ आगे की ओर फिसलता है बहुत सारी अस्थियों एवं उससे जोड़ी पेसियां सरीर को आगे की ओर धका देता है नेक्स्ट है तिल्चट्टे के बारे में कि तिल्चट्टा का जो सरीर है एवं पैर कठोर आवरन से धका होता है तिलचट्टे का चलने एब उडने में शहायता करता है हैना अस्तन की पेशियां बारी बारी के विस्तरान और संपुचन से होता है सरीर की अधह सत्अपर संकू केच्वए बहुमी पर पकड़ने में सहायता करता है और होंग पैसीय अपाद की सहायता से चलता है गोंगा इसके मॉसल्स पाद पाद पाने उसे चल पाता है छलिए कोर्षन कर लेते हैं पहला है अस्थियों की संधी सरीर को तो अस्थियों की संदी सरीर को क्या करता है गती में सहायता करता है नेक्स्ट है अस्थियां और उपास्थी संजुक्त रूप से सरीर का क्या बनाता है कंकाल बनाता है कोहनी की अस्थियां तो कोहनी में कौन सा जॉइंट होता है हिंज जॉइंट होता है गती करते समय कौन से मास पेशियों से अस्थियां खिसती है किस के संकुचन से अस्थियां खिसती है तो मसल्स के संकुचन से या फिर मास पेशियां यहापे होगा मास पेशिया नेक्स चलते हैं गती के समय मास पेशियों के संकुचन से अस्थियां खिसती है नेक्स्ट है सभी जन्तुओं की गती एवं चलन बिल्कुल एक समान होता है तो सभी जन्तुओं क्या एक ही समान गती से समान उनका जो चलने का जो प्रोसेस है वो एक समान होता है गलत है उपास्थी अस्थी क्या पेच्छा कठोर होता है बिल्कुल गलत है उपास्थी तो काफी जादा सौफ्ट होता है जो कर्ण का जो निचला हिस्सा है जिसको हम कर्ण लोग या फिर निचला लोग बोलते है नेक्स्ट है अंगुलियों की अस्थियों में संधी नहीं हो इसका नाम आपके hoo坊 होता है कि हात में आपके कितने सतिया हुता है तो हात में अपके कितने सतिय हैं अब फ्रेंड्स यह न हम उwn और सपने कि यहां यहां पर जोड़ होताई कि फिर भी आपके फेर होतain पाया जाता है, तो तिल चट्टे में बाहे कंकाल पाया जाता है, बिल्कुल सही है, जो की काईटीन का बना होता है, आगे बढ़ते हैं कॉलम, उपरी जबड़ा, आपको यहाँ पे कॉलम दो के एक या अधिक कथन से जोड़ना है इसको, तो पहला है उपरी जबड़ा, यह क मचली मचली का सरीर क्या होता है यहां पर जोड़ेंगे मचली का सरीर धारा रेखिए होता है इसके अलावा मचली के सरीर पर क्या होता है पंक होता है ठीक तो इसको आप यहां से जोड़ सकते हैं यह और यह नेक्स्ट पसलियां पसलियां जो है क्या होता है यह पसलियां जो ह जो है फिर्दे की सुरच्छा करती है घोंगा घोंगा जो है बहुत हीमिकती से चलता है और तिल चट्टा जो है बाहे कंकाल होता है और यह हवा में ऊड़ सकता है है ना तो यह सारा आपका हो गया नेक्स कोश्चन की बात करते हैं निमलिखित प्रश्णों के उतर दीजे तो फ्रेंड्स आपको अभी बताया हैं कि जो है बहुत प्रकार का होता है जिसमें ने एक जो होता है जिसको चल संध् удивोल सकते है विखिया जाब सकता है इसमें को मूझंथ होता है हना तो यह इस प्रकार से जो है आप इसको अगर पूरी-तर से मूफ कर सकता है ऊफुरियीं म्हूफ कर सकते हैं मतलब यह आपका बॉल आट्सवेट जॉइंट्स है कपाल की कौन सी अस्थी कती करती है तो कपाल में आपका एक ही जो है अस्थी गति करता है वो है आपका लोवर जा जो निचला जबड़ा होता है, है ना निचला जबड़ा, लोवर जा जो होता है, सिर्फ और सिफ वनली वन बोन डाट इस मोवेवल इन अस्कल बोन है ना डाट इस लोवर जो है ना लोवर जाबोन जो होता है वो आपका कपाल की एक मांत्र हड्डी है जो कि क्या कर सकता है गती कर सकता है नेक्स्ट है कभी-कभी आपको सीटेट में प्रस्न पूछ सकता है यहाँ पे कि निमलिखित में से कौन से पार्ट का जो बोन होता है वो बिल्कुल मूव नहीं करता है तो कपाल सीर का जो बोन है वो कभी भी मूव नहीं करता है कपाल आपका अपिका अ किस में आता है किस में आता तो यह सीर कीisa बिल्कुल मुवेवल नहीं होता है वह लुक्त है अपका अंसर हो जाएगा हमारी कोहनी पीछे की और क्यों नहीं मुड़ सकती है तो friends, elbow जो है हमारा क्यों नहीं move कर सकता है, पीछे की ओड, तो आपको पता होना जाहिए कि कि हुनी में किस प्रकार के joints होते हैं, उसको बोलते हैं हम लोग hinge joint, है ना, hinge, संधी या hinge joint, जो किस प्रकार से move करता है, ये केवल और केवल only one plane में जो है, one plane, एक ही plane में move कर सकता है, इसलिए हम लोग इसको पीछे नहीं मोड सकते हैं, क्योंकि hinge joints होते हैं, elbow में, जो कि only one plane में ही move कर सकते हैं, तो यहाँ पे इसका ये उत्तर हो गया, तो friends, ये chapter जो है आपका समाप्त होता है, आगे की जो विडियो होगा, उसमें हम जानेंगे adaptation के बारे में, अनुकूलन के बारे में पढ़ेंगे, हैना, कि बिभिन प्रकार के जो area होता है, जैसे बरफीले, एरिया में जो है बरफीले, छेतर में जो है, जानवर की क्या विसेस्ता होती है, उन सभी चीजों के बारे में, हम लोग अगली class में देखेंगे, आप इस चैनल से बने रहें, अगर कुछ भी doubt होता है, तो नीचे comment में पूछिए, और इस वीडियो को जितना जादा से जादा होशक है, आप सेयर करें, अपने friends के बीच में, हना, तब इस वीडियो के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद,